जय हिंद साथियों, अभी हम लोग उपस्थित हैं Exam Tour चैनल पर। देखेंगे आपके लिए जो महत्वपूर्ण सूचना है, कृमि रहित अर्थात बीसी और डब्ल्यूबीसी के लिए सूचना आया है, उस पर हम लोग चर्चा करेंगे। सबसे पहले बता दें कि जो अब सात तारीख को ये निकाला गया था, ये सब कुछ इसमें जानकारी दिया गया है। यदि आप वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर वीडियो देख सकते हैं। आप लोग धैर्यपूर्वक ध्यान देंगे। आप में एक प्रिंटिंग मिस्टेक नहीं, आयोग से मिस्टेक था, उसमें सुधार लाया गया और इस सुधार से आपके डब्ल्यूबीसी और बीसी वाले विद्यार्थियों के लिए बहुत ही थोड़ा सा मुश्किल कहेंगे, मुश्किल खड़ा हो गया है, इसलिए आप ध्यानपूर्वक देखेंगे। चलिए, पहले था कि अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए निर्गत जाति प्रमाण पत्र आवेदन प्राप्त करने की अंतिम तिथि यानी इकतीस दस दो हज़ार चौदह अथवा तेरह तीन दो हज़ार सोलह जो लागू हो, जो आप पर लागू हो रहा था, तक ही मान्य होगा। तक का अर्थ हुआ कि एक समय सीमा दे, दे दिया गया है, इसे आगे नहीं मान्य होगा। लेकिन पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग में ऐसा नहीं था। देखिए क्या अंतर है दोनों में। अभ्यर्थियों के लिए क्रीमी लेयर रहित आवेदन प्रमाण पत्र प्राप्त करने की अंतिम तिथि यानी कि तेरह दस दो हज़ार चौदह या अथवा तेरह तीन दो हज़ार सोलह जो लागू हो से एक वर्ष अधिक होने पर, देखिए यहाँ तक नहीं है, से एक वर्ष अधिक होने की पुरानी स्थिति में संबंधित अभ्यर्थी को काउंसलिंग के समय समय प्रपत्र संख्या 18 में स्व घोषणा अर्थात सेल्फ अपने से घोषणा करेंगे, पत्र पर हस्ताक्षर समर्पित करेंगे। लेकिन अब इसी में संशोधन हुआ है, तो आप ध्यान से देखें, ये दोनों अब अंतर बता दिए। यहाँ तक का अर्थ होता है समय सीमा दे दिया, यहाँ नहीं दिया हुआ था। एक साल पुराना होता तो आप स्वतः घोषणा करते, दो तीन साल पुराना होता या दो तीन साल नया होता तो आप घोषणा नहीं करते, यही बात हुआ। लेकिन अब आयोग ने क्या संशोधन किया है इस पर देखेंगे। देखिए ध्यानपूर्वक देखिएगा, जो भी जिनका भी यानी कि 14,410 विद्यार्थी जो हैं वो ध्यानपूर्वक देखें। आज का है ये ग्यारह बारह दो हज़ार इक्कीस अभी निकाला गया है। विज्ञापन संख्या जीरो साठ साठ एक सौ चौदह काउंसलिंग हेतु योग्य पाए गए उम्मीदवार के लिए सात बारह दो हज़ार इतना का स्मरण पत्र, मतलब एक बार फिर इसमें किया गया है। देखिए यहाँ पे पुनः इसमें रिवाइज किया गया, थोड़ा सा ध्यान देंगे। चलिए, विज्ञापन संख्या जीरो सात प्रथम इंटर स्तरीय प्राप्त 2014 की वैकेंसी है। 14,410 विद्यार्थी इसमें काउंसलिंग के लिए बुलाया गया है। दिनांक सात इतना के द्वारा आयोग के वेबसाइट पर उपलब्ध है, सब लोग निकाल लिए होंगे, फॉर्म भर रहे हैं। प्रकाशित विज्ञापन के अवलोक में शैक्षणिक योग्यता या तकनीकी योग्यता या वांछनीय योग्यता संबंधित प्रमाण पत्र प्राप्त करने की तिथि इकतीस दस दो हज़ार चौदह तक ही मान्य होगी। ठीक है, यानी ये आपको मैट्रिक इंटर पास होना चाहिए या कोई शैक्षणिक योग्यता है या वांछनीय योग्यता है या तकनीक अर्थात कोई कंप्यूटर शिक्षा लिए हैं तो आपको इकतीस दस दो हज़ार चौदह तक ही मान्य होगा। उससे आगे बढ़ेंगे तो दोनों में अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए निर्गत जाति प्रमाण पत्र आवेदन प्राप्त करने की अंतिम तिथि इकतीस दस दो हज़ार चौदह या तेरह तीन दो हज़ार सोलह जो लागू हो वहीं तक ही मान होगा। आप में तक नहीं था, आप सुधार किया गया, ध्यानपूर्वक यहाँ से देंगे देखेंगे।
आगे है पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग, यानी कि बीसी और डब्ल्यूबीसी के अभ्यर्थियों के लिए क्रीमी लेयर रहित, यानी कि नॉन क्रीमी लेयर प्रमाण पत्र आवेदन प्राप्त करने की अंतिम तिथि इकतीस दस दो हज़ार चौदह अथवा तेरह तीन दो हज़ार सोलह जो भी लागू हो, देखिए यहाँ तक नहीं लिखा हुआ है, से एक वर्ष अधिक पुराना होने की स्थिति में संबंधित अभ्यर्थी काउंसलिंग में प्रपत्र संख्या अठारह बी में स्व घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर समर्पित करेंगे। ये तो दिया हुआ था, इसी में सुधार किया है। उपयुक्त के अवलेख में, अवलोक में, आलोक में, उपयुक्त मतलब ये के आलोक में पुनः स्पष्ट किया जाता है, पुनः अर्थात एक बार और स्पष्ट किया जाता है, एक बार और आपको याद दिलाया जाता है कि शैक्षणिक तकनीक वांछनीय योग्यता संबंधित प्रमाण पत्र के साथ ही दिनांक इकतीस दस दो हज़ार चौदह तक निर्गत जाति प्रमाण पत्र यानी कि एस सी एस टी जाति प्रमाण पत्र एवं इसमें मिला दिया है क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र मान्य होगा, यानी कि इससे बाहर मान्य नहीं होगा। ऐसे अभ्यर्थी जिन्हें 16 में आवेदन किया है उनके लिए दिनांक तेरह तीन दो हज़ार सोलह तक का निर्गत जाति प्रमाण पत्र एवं क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र मान्य होगा। अभ्यर्थी को निर्देश दिया जाता है कि अदत्त सूचना निर्देश हेतु आयोग के वेबसाइट पर सतत अवलोकन करते रहेंगे। बिहार कर्मचारी चयन आयोग के सचिव साहब का ये सिग्नेचर है और ग्यारह बारह दो हज़ार इक्कीस का आज का ये खबर है, आप पर लागू होता है। यदि आप एस सी एस टी हैं या बी सी हैं या डब्ल्यू बी सी हैं, आपको नॉन क्रीमी लेयर देना है तो अब आप यहाँ ध्यानपूर्वक सुन लिए हैं। बार बार मैसेज करते हैं, हम उसका जवाब देते हैं, फिर भी आप वीडियो यदि संपूर्ण देख लेते तो कोई समस्या नहीं होती, इसलिए आप वीडियो संपूर्ण देखें। यदि आप इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा तो आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।